Welcome to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे language death and language revitalisation के बारे में। तो language Death और Language Revitalization क्या है, तो इससे पहले हम थोड़ा सा बैकग्राउंड study करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू एथनोलॉग, एथनोलॉग एक वेबसाइट है जो कि languages के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि दुनिया में टोटल कितनी languages हैं और कितने लोग उस लैंग्वेज को बोलते हैं। तो एथनोलॉग के मुताबिक तो एथनोलॉग के मुताबिक 7,700 languages in the world, कि दुनिया में सात हज़ार सत्ताईस लैंग्वेज बोली जाती हैं और 94% of the total languages are spoken by only 6% of the population. कि 94% जो languages हैं उसको सिर्फ 6% लोग बोलते हैं और 6% of the world languages are spoken by remaining 94% of the total population. और जो 6% लोग हैं तो वो 94% languages को बोलते हैं। The top 10 46% languages of the world are spoken by almost half of the total population. और जो दुनिया की 10 बड़ी languages हैं तो उसको 46% लोग बोलते हैं। अब हमारे पास एक आइलैंड है पपुआ न्यू गिनी, तो ये एक स्मॉल कंट्री है लेकिन इसमें 840 languages बोली जाती हैं और ये one of the linguistically diverse region है दुनिया में। अब क्रॉस जो था उसने एक study की। According to Krauss half of the world languages may disappear in the coming hundred years. तो क्रॉस के मुताबिक कि दुनिया की 50% जो languages हैं तो ये तो ये नेक्स्ट सेंचुरी तक हमारे पास डिसअपेयर हो जाएंगे या उनकी डेथ हो जाएगी। तो क्रॉस ने languages को क्लासीफाई किया अकॉर्डिंग टू डिफरेंट फैक्टर्स और उसके मुताबिक कि वो languages सेफ लैंग्वेज हैं जिसके 10,000 से ज़्यादा स्पीकर्स हैं, या वो languages जिसको गवर्नमेंट सपोर्ट हासिल है तो वो languages हमारे पास सेफ हैं। फिर क्रॉस जो है तो वो endangered languages के बारे में कहता है कि endangered languages वो लैंग्वेज है जो कि नेक्स्ट सेंचुरी तक हमारे पास डिसअपेयर हो जाएंगी। क्रॉस मोरीबोंड languages के बारे में कहता है कि ये वो languages हैं जिसको लोग सीखना छोड़ देंगे और फिर वो डेड और extinct languages के बारे में कहता है कि ये वो लैंग्वेज है जिसको कोई भी नहीं बोलता। They are those languages which are no longer spoken by anyone. तो क्रॉस ने ये जो क्लासिफिकेशन की तो उसने एक क्राइटेरिया भी सामने रखा। तो उस क्राइटेरिया में हमारे पास थ्री फैक्टर्स हैं। नंबर फर्स्ट जो है तो वो है intergenerational transmission. Intergenerational transmission का मतलब ये है कि जो पेरेंट्स हैं तो वो अपने बच्चों को वो लैंग्वेज ट्रांसफ़र करते हैं कि नहीं करते हैं।
सेकंड है नंबर ऑफ स्पीकर्स कि एक लैंग्वेज के कितने स्पीकर हैं, यानी कि अगर उस लैंग्वेज के स्पीकर टेन थाउजेंड से कम है तो फिर वो अनसेफ लैंग्वेज है, लेकिन अगर उस लैंग्वेज के स्पीकर टेन थाउजेंड से ज़्यादा है तो फिर वो लैंग्वेज जो है तो सेफ लैंग्वेज है। थर्ड है ऑफिशियल स्टेटस। ऑफिशियल स्टेटस का मतलब ये है कि उस लैंग्वेज को गवर्नमेंट सपोर्ट हासिल है कि नहीं हासिल है। United Nation Educational Social and Cultural Organization जो है तो उसने endangered languages को फाइव Categories में क्लासीफाई किया। अब इसमें हमारे पास वल्नरेबल languages हैं, डेफिनेटली endangered languages हैं, सवियरली endangered languages हैं, क्रिटिकली endangered languages हैं और extinct languages हैं। अब सेफ languages कौन सी हैं? तो इस क्राइटेरिया के मुताबिक वो लैंग्वेजेस सेफ हैं जिसको तमाम जनरेशन बोलते हैं। ऑल जनरेशन का मतलब ये है कि ग्रैंड पेरेंट्स भी उस लैंग्वेज को बोलते हैं, पेरेंट्स भी उस लैंग्वेज को बोलते हैं और बच्चे भी उस लैंग्वेज को बोलते हैं, तो वो लैंग्वेज हमारे पास सेफ लैंग्वेज है। अनसेफ लैंग्वेज वो लैंग्वेज है जिसको कुछ चिल्ड्रन बोलते हैं। Some children use the language in all setting, all children use the language in some setting, लेकिन कुछ बच्चे जो हैं तो वो इस लैंग्वेज को हर जगह नहीं बोलते, तो इसका मतलब है कि यह लैंग्वेज जो है तो ये सेफ नहीं है। डेफिनेटली endangered वो लैंग्वेज है जिसको बहुत कम बच्चे बोलते हैं। Few children speak the language predominantly spoken by parental generation and older, और सिर्फ जो बच्चों के पेरेंट्स हैं और जो ओल्डर जनरेशन के लोग हैं तो सिर्फ वो उस लैंग्वेज को बोलते हैं और बच्चे उस लैंग्वेज को बहुत कम बोलते हैं, तो इसका मतलब है कि ये लैंग्वेज भी endangered है। फिर हमारे पास सेवियरली endangered languages हैं, तो ये वो लैंग्वेज है जिसको सिर्फ ओल्डर जनरेशन बोलते हैं और पेरेंटल और यंगर जनरेशन उस लैंग्वेज को नहीं बोलते। मतलब ये है कि आपके दादा एक लैंग्वेज बोलते हैं लेकिन आपके जो पेरेंट हैं और आप हैं तो आप उस लैंग्वेज को नहीं बोलते, तो इसका मतलब ये है कि ये लैंग्वेज सिवियरली endangered है। फिर क्रिटिकली endangered languages वो लैंग्वेज है कि जिसकी कुछ स्पीकर्स जो है तो वो रिमेन है, यानी कि सिर्फ चंद लोग उस लैंग्वेज के बोलने वाले रहते हैं और बाकी लोग जो है तो वो उस लैंग्वेज को नहीं बोलते। तो इसका मतलब यह है कि ये लैंग्वेज क्रिटिकली endangered है। और extinct languages वो लैंग्वेज है जिसका कोई भी नेटिव स्पीकर्स नहीं है, जिसका कोई भी स्पीकर जो है तो वो ज़िंदा नहीं है। अब इसका क्या मतलब है कि जब लैंग्वेज की डेथ हो जाती है तो फिर क्या होता है? What dies when a language die? तो देखिए, लैंग्वेज सिर्फ हमारे पास मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन नहीं है, बल्कि लैंग्वेज में हमारे पास नॉलेज होता है, इसमें हमारे पास कल्चर होता है। The local ecological knowledge associated with the language dies, knowledge about medicine, wildlife, etc. तो देखिए, जब किसी लैंग्वेज की डेथ होती है तो उसके साथ जो लोकल नॉलेज होता है तो उसकी भी डेथ हो जाती है। जैसे कि हैरिसन कहता है कि most of what humankind know about natural world lies completely outside of science text books, libraries and databases existing only in unwritten languages in people's memories. वो कहते हैं कि दुनिया के बारे में हमें जितनी भी इंफॉर्मेशन है तो ये सारी किताबों में मौजूद नहीं है, बल्कि बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन जो है तो ये अनरिटन है और ये डिफरेंट लैंग्वेजेस में मौजूद है। तो इसका ये मतलब है कि जब लैंग्वेज की डेथ होती है तो उसके साथ नॉलेज की भी डेथ होती है। The loss of cultural heritage including myths, jokes, word play, wise saying, poetry. तो लैंग्वेज डेथ के साथ जो है तो cultural heritage, myths, jokes, proverbs, word play, wise saying और पोएट्री, इसकी भी डेथ हो जाती है। It leads to a failure of acquiring a full understanding of human cognitive capacities. और जब एक लैंग्वेज की डेथ होती है तो इससे एक नुकसान तो ये भी होता है कि हम ह्यूमन की जो कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं इसको हम फिर समझ नहीं पाते कम्प्लीटली। तो इसको हम, और इसका एक नुकसान ये भी है कि जब लैंग्वेज की डेथ होती है तो हम फिर ह्यूमन की जो कैपेबिलिटीज़ हैं, उसकी जो कॉग्निटिव एबिलिटीज़ है, तो फिर हम इसको कम्प्लीटली समझ नहीं सकते। फॉर एग्जांपल, हमारे पास कुछ लैंग्वेजेस हैं जिसमें हमारे पास सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट का स्ट्रक्चर फॉलो होता है सेंटेंस में, लेकिन कुछ लैंग्वेजेस ऐसी हैं जिसमें हमारे पास ऑब्जेक्ट पहले आता है, जैसे कि इंग्लिश के पैसिव वॉइस में हमारे पास ऑब्जेक्ट पहले आता है। तो इस तरह कुछ लैंग्वेजेस ऐसी हैं जिसके एक्टिव वॉइस में ऑब्जेक्ट पहले आता है। Cameron 2007 says that language is the DNA of culture and it is the vehicle for tradition, custom, stories, history and beliefs of people. A lost language is a lost culture. तो देखिए, जिस तरह डीएनए हमारे पास हेरिडिटरी इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र करता है पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में, यानी कि बच्चों में, तो इसी तरह लैंग्वेज हमारे पास कल्चर का डीएनए है, यानी कि लैंग्वेज की मदद से हम जो है तो कल्चर, स्टोरीज, हिस्ट्री और बिलीफ्स को जो है तो वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन तक। तो एक लॉस्ट लैंग्वेज का मतलब है एक lost culture. A lost language means a lost culture. अच्छा, अब सबसे अहम सवाल कि लैंग्वेज की डेथ क्यों होती है? देखिए, इसके हमारे पास डिफरेंट रीज़न है। नंबर फर्स्ट है कि all the speaker of the language dies, यानी कि उस लैंग्वेज के बोलने वाले जितने भी लोग हैं उन सब की डेथ हो जाती है। तो इसकी जो कॉजेज़ हैं तो ये नेचुरल भी हो सकती है, आर्टिफिशियल भी हो सकती है। नेचुरल कॉजेज़ का मतलब ये है कि उनकी डेथ जो है तो किसी नेचुरल डिज़ास्टर में हो जाए या उनकी डेथ जो है तो ये जंग में हो जाए, वायलेंस की वजह से हो जाए। दूसरा रीज़न ये है कि all the speaker stop transmitting their language to the children, कि जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को अपनी मादरी ज़ुबान सिखाना बंद कर दें, तो इससे भी लैंग्वेज की डेथ हो सकती है। अब फॉर एग्जांपल ये ट्रेंड देखा गया है पाकिस्तान में कि जो पंजाबी पेरेंट्स हैं तो वो अपने बच्चों को पंजाबी बोलने से डिस्करेज करते हैं, तो लैंग्वेज डेथ का एक रीज़न ये भी है। तीसरा है कॉलोनियलिज्म। अब कॉलोनियलिज्म आप जानते हैं कि एक फॉरेन पावर आती है और आपके कंट्री पे जो है तो वो डोमिनेंट हो जाती है और फिर वो अपना कल्चर प्रमोट करती है, तो इससे भी लैंग्वेज की डेथ हो सकती है कि अगर वो अपने लैंग्वेज को प्रमोट करे और आपकी लैंग्वेज को सप्रेस करे। फोर्थ रीज़न है when the speakers relocate for economic और पॉलिटिकल रीजंस, कि एक लैंग्वेज के बोलने वाले लोग जो हैं तो वो डिफरेंट कंट्रीज़ में चले जाएं फॉर इकोनॉमिक पर्पसेस और फिर वो अपनी लैंग्वेजेस को यूज़ ना करें, बल्कि जिस कंट्री में वो रहते हों वो उस लैंग्वेजेस को एक्सेसिवली यूज़ करें, तो फिर इससे भी लैंग्वेज की डेथ हो सकती है। जो हमारे पास फिफ्थ रीज़न है वो है लैंग्वेज शिफ्ट। अब ये लैंग्वेज शिफ्ट जो है तो ये एक पेनफुल प्रोसेस होता है। अब लैंग्वेज शिफ्ट का मतलब ये है कि एक जगह पे एक लैंग्वेज बोली जाती है, लेकिन गवर्नमेंट ये डिसाइड करे कि उस लैंग्वेज की जगह पे कोई और लैंग्वेज बोली जाए, तो इसे लैंग्वेज शिफ्ट कहते हैं। अब फॉर एग्जांपल वेल्श जो है तो ये ब्रिटेन में बोली जाती है। अब ब्रिटेन के कुछ स्कूलों में ये ऑर्डर जारी किया गया कि जो वेल्श लैंग्वेज है इसको कोई भी नहीं बोलेगा और जो भी वेल्श बोलता तो उसको एक बैज पहनाया जाता जिस पे लिखा होता वेल्श नॉट। तो जब गवर्नमेंट फोर्स करें तो इससे भी लैंग्वेज की डेथ हो सकती है, क्योंकि फिर उस लैंग्वेज को कोई नहीं बोलेगा और उसकी जो इम्पोर्टेंस है वो ख़त्म हो जाएगी। अब लैंग्वेज की जो डेथ है तो ये दो तरीके से हो सकती है। नंबर फर्स्ट है टॉप डाउन और दूसरा है Bottom Up. Top down का मतलब है कि लैंग्वेज जो है तो ये टॉप से, यानी कि जो ऑफिशियल इंस्टीट्यूशन है या गवर्नमेंट लेवल है उस पर इस्तेमाल होना बंद हो जाए, but is retained in home for a while, लेकिन जो घर है या जो लोकल कम्युनिटी है उसमें वो लैंग्वेज बोली जाए, तो इसे कहते हैं टॉप डाउन लैंग्वेज डेथ। दूसरा है Bottom Up लैंग्वेज डेथ, कि लैंग्वेज जो है तो ये लोकल लेवल पे बोलना बंद हो जाए, कि घरों में वो लैंग्वेज है उसका बोलना बंद हो जाए, तो इसे कहते हैं Bottom Up लैंग्वेज डेथ। अच्छा, अब एक और क्वेश्चन कि can endangered languages be saved, कि क्या हम endangered लैंग्वेज को या जो एक्सटिंक्ट लैंग्वेज है उसको हम रिवाइव कर सकते हैं। तो देखिए हमारे पास एक एग्जांपल है हीब्रू। तो Hebrew remain out of use for around 2000 year and was used by limited number of Jews for religious purposes only. कि जो हीब्रू लैंग्वेज है तो वो तकरीबन 2000 साल तक वो यूज़ में नहीं थी, सिर्फ जो रिलीजियस पर्पसेस हैं तो उसके लिए वो यूज़ की जाती थी। But when they came back to Palestine,
लेकिन जब जूस दोबारा पैलेस्टाइन में आ जाते हैं तो वो अपनी जो लैंग्वेज है इसको रिवाइव करते हैं। हिब्रू से पहले जो जूस थे वो यिडिश लैंग्वेज को यूज़ करते थे, लेकिन जब जूस जो है वो हिब्रू को रिवाइव करते हैं तो फिर नंबर ऑफ स्पीकर हिब्रू के यिडिश से ज़्यादा हो जाते हैं। और अब जो है तो यिडिश एक छोटी सी लैंग्वेज है और जो हिब्रू है तो इसके स्पीकर जो है तो ये ज़्यादा हो गए हैं। तो ये हमारे पास एक एग्जांपल है Language Revitalisation की। अब Language Revitalisation किसे कहते हैं? तो देखिए language revitalization it is also called language revival. It is an attempt to reverse the extinction of a language. Language revitalization में हमारे पास ये होता है कि जो एक्सटिंक्ट लैंग्वेज होती है उसको दोबारा रिवाइव किया जाता है। जो endangered लैंग्वेज होती है तो उसके जो रिकॉर्डिंग्स हैं वो किए जाते हैं, उसके जो ओल्डर जनरेशन होती हैं और उसके जो स्पीकर्स होते हैं तो उसको इस बात पे मोटिवेट किया जाता है कि वो अपनी लैंग्वेज जो है वो दूसरे लोगों को सिखाए। डिफरेंट लिंग्विस्ट ने डिफरेंट मॉडल प्रपोज किए हैं Language Revitalisation के बारे में। हमारे पास फिशमैन मॉडल है, हमारे पास इमर्सन मॉडल है, ठीक है। अब जो Language Revitalisation प्रोसेस होता है तो इसमें हमारे पास कौन इन्वॉल्व होता है? तो इसमें हमारे पास लिंग्विस्ट इन्वॉल्व होते हैं, हमारे पास कल्चरल ग्रुप्स इन्वॉल्व होते हैं, कम्युनिटी ग्रुप्स इन्वॉल्व होती हैं और गवर्नमेंट जो है तो हमारे पास इस प्रोसेस में इन्वॉल्व होती है। कुछ लोगों का ख्याल है कि Language Revitalisation और Language revival में डिफरेंस है। तो उन लोगों के मुताबिक Language revival का मतलब ये है कि आप एक एक्सटिंक्ट या डेड लैंग्वेज को आप रिवाइव करते हैं तो इसका मतलब ये है Language revival. और Language Revitalisation का मतलब ये है कि आप एक endangered लैंग्वेज को जो है तो वो रिवाइव करते हैं या उसको सेफ लैंग्वेज बनाते हैं, तो इसको Language Revitalisation कहते हैं। Thanks for watching my video. If you have any question you can ask. Thanks.